जय हिंद। BajrangistudyPoint में आप सभी का स्वागत है। साथियों, जैसा आप सबको पता है कि Modern Indian History इतिहास में सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला टॉपिक है, इसीलिए मैंने प्रमुख स्वतंत्रता आंदोलन और उनके वर्ष के बारे में चर्चा की थी और उनसे जो इम्पोर्टेंट जुड़ी हुई घटनाएं थी उनको भी मैंने साझा किया था पहले वीडियो में, और उसका आज हमारा ये दूसरा वीडियो है और दूसरा और ये लास्ट वीडियो है। तो इसमें हम लोग क्या डिस्कस करेंगे कि Poona pact क्या था, कम्युनल अवार्ड किसे दिया गया था, Bharat chhodo aandolan क्या था, अगस्त प्रस्ताव क्या था, cripps mission क्या था, कैबिनेट मिशन प्लान क्या था और Gandhi Ji ने Karo ya Maro का नारा कब दिया था। तो इन सभी चीज़ों पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। और जिसने पार्ट वन इसका ना देखा हो पार्ट वन भी देख ले, क्योंकि दोनों लेक्चर आपस में लिंक हैं। पहले आप पार्ट वन देखिएगा, फिर आप ये Part 2 देखिएगा, तब आपको अच्छे से कनेक्ट, कनेक्टिविटी हो पाएगी। बाकी नेक्स्ट वीडियो आप हिस्ट्री के किस टॉपिक पर चाहते हैं कि आईएनसी के इम्पोर्टेंट सेशन के बारे में मैं भी वीडियो ले आऊँगा, या फिर जो इम्पोर्टेंट लॉर्ड रहे हैं या वाइस राय रहे हैं या गवर्नर जनरल रहे हैं उनके बारे में। तो जिस टॉपिक पे आप चाहते हैं हमें कमेंट में बताइएगा, उसी के हिसाब से मैं नेक्स्ट वीडियो आपके सामने लाऊंगा। तो फिलहाल अपना वीडियो शुरू करते हैं, जिसमें बात कर लें कि हमने पिछला कहाँ पर छोड़ा था। तो पिछले में हमने कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन की बात की थी, नमक सत्याग्रह की बात की थी, सविनय अवज्ञा आंदोलन की बात की थी, golmej सम्मेलन की बात की थी और Gandhi Irwin pact के बारे में चर्चा किया था। और इसी को अब हम लोग आगे बढ़ाएंगे। तो Gandhi Irwin pact हुआ था 8 मार्च 1931 को। इसी के आगे शुरू करते हैं। तो तीसरी स्लाइड है हमारे पास, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर 1931। देखिए, पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि गोलमेज सम्मेलन क्या होता है, यानी एक राउंड टेबल रहेगी, एक गोल मेज रहेगी, उसी में सभी भारतीय और ब्रिटिशर्स आपस में बैठेंगे और चर्चा करेंगे। इसी के लिए इसको गोल मेज बोला। और पहली बार अंग्रेजों ने हमें अपने सामने बैठने के लिए बुलाया था। और ऐसी तीन गोलमेज सम्मेलन हुए हैं। तीनों कहाँ हुए हैं? लंदन में। और तीनों अटेंड किसने की हैं? तो तीनों अटेंड की हैं बी आर अंबेडकर ने। ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि तीनों गोलमेज सम्मेलन को अटेंड करने वाला इकलौता भारतीय कौन है? तो वो है बी आर अंबेडकर साहब। और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हमारे लिए इसलिए ज़रूरी हो जाता है क्योंकि इसमें Gandhi Ji ने पार्टिसिपेट किया था, Gandhi Ji ने, और आईएनसी यानी कांग्रेस की तरफ से पार्टिसिपेट किया था, क्योंकि भाई भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ही उस समय की बड़ी पार्टी थी और उसकी तरफ से Gandhi Ji ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। और तब तक 1931 तक Gandhi Ji का एक बहुत बड़ा नाम हो चुका था, तो इसलिए द्वितीय गोलमेज सम्मेलन ज़्यादा याद किया जाता है क्योंकि इसमें Gandhi Ji ने पार्टिसिपेट किया था। लेकिन इसमें कोई कंक्लूजन नहीं निकला था क्योंकि अंग्रेजों ने ऐसी बातें रखी थी जो Gandhi Ji को समझ में नहीं आई और Gandhi Ji ने ऐसी बातें रखी जो अंग्रेजों को समझ में नहीं आई, इसीलिए ये भी फेल मार गई। फिर आगे बात करते हैं कम्युनल अवार्ड सांप्रदायिक पंचाट की। पहले ये समझ लिए कि कम्युनल अवार्ड होता क्या है। देखिए, आप सबको पता है कि अंग्रेज फूट डालो और राज करो की नीति फॉलो करते थे, यानी डिवाइड एंड रूल। तो पहले इन्होंने मुसलमानों को हमसे अलग किया, उसी की तर्ज पर मुस्लिम लीग बनी। उसके बाद अब ये हिंदुओं को तोड़ना चाहते थे, उसके लिए अब हिंदुओं को तोड़ने के लिए इन्हें दलित को अलग करना पड़ा, क्योंकि भाई हिंदुओं में अलग अलग जातियां होती हैं, तो इन्होंने दलित को टारगेट टारगेट किया कि अगर हम लोग दलितों के लिए, जैसे इसमें जब मुसलमानों को कम्युनल अवार्ड दिया गया था या सेपरेट इलेक्टोरल की बात की गई थी मुसलमानों के लिए, तो ये था कि मुसलमानों को केवल मुसलमान ही वोट दे पाएगा, ये था सेपरेट इलेक्टोरल, और यही है कम्युनल अवार्ड। तो इसमें क्या था कि जो दलित था वो दलित को ही वोट दे पाएगा, यानी अगर कोई इलेक्शन हो रहा है उसमें कोई दलित खड़ा हो रहा है तो उसको सिर्फ दलित वोट देगा। इस इस तरह उन्होंने हिंदुओं को भी डिवाइड करने की कोशिश की। और ये अवार्ड जो अनाउंस किया गया था ये किया गया था रैमजे मैकडोनाल्ड। रैमजे मैकडोनाल्ड ये वहाँ के उस समय के प्रधानमंत्री थे, उस समय के यानी 1932 के आसपास के ये प्रधानमंत्री थे। तो इससे गांधी जी को तो बहुत ज़्यादा दुख हुआ, क्योंकि गांधी जी को लगा कि इससे हिंदू अपने आप में टूट जाएगा और फिर इंडिया कभी एग्जिस्ट पूरी तरह से कर नहीं पाएगा, तो गांधी जी इसके खिलाफ हो गए। वहीं बी आर अंबेडकर जो कि दलितों के प्रमुख थे, उन्होंने इसको सपोर्ट किया कि हाँ भाई हमें ऐसा होना मिलना चाहिए, हमें भी कम्युनल अवार्ड मिलना चाहिए कि हमारे लिए भी दलित ही खड़ा हो और दलित ही वोट दे। तो अब इसके चलते गांधी जी ने अनशन कर दिया कि मुझे ये कम्युनल अवार्ड नहीं चाहिए, यानी हिंदुओं में हमें ये कम्युनल अवार्ड नहीं चाहिए। लेकिन बी आर अंबेडकर साहब मान नहीं रहे थे, वो कहते थे कि हमें ये अवार्ड चाहिए। तो इसी को चलते एक Poona pact हुआ 1932 सितंबर में, जो कि गांधी जी और बी आर अंबेडकर जी के बीच में हुआ, क्योंकि जो कम्युनल अवार्ड का जो गांधी जी प्रोटेस्ट कर रहे थे वो जेल में कर रहे थे, क्योंकि गांधी जी उस समय जेल में थे और पुणे की यरवदा जेल में थे। पुणे की यरवदा जेल, यरवदा जेल काफ़ी पूछा जाता है कि पुणे की यरवदा जेल में गांधी जी उस समय अनशन कर रहे थे कि अंग्रेजों ये जो कम्युनल अवार्ड आपने दिया है इसको वापस ले लो, नहीं तो मैं आमरण अनशन करूंगा या इसे सत्याग्रह बोलते हैं, मैं सत्याग्रह करूंगा। तो इसकी बात पर अंबेडकर जी ये नहीं चाहते थे कि कम्युनल अवार्ड को वापस लिया जाए। तो अब बीच का सोल्यूशन गांधी जी ने निकाला, क्या कि गांधी जी ने कहा कि अगर आपको चाहिए कि दलित ही दलित को वोट दे, तो इसके लिए गांधी जी ने कहा कि अगर हम लोग दलित को ही, दलित के लिए ही कुछ सीटें रिजर्व कर दें, यानी अगर इलेक्शन हो रहा है तो उसमें दलित को ही खड़ा कर दिया जाए, उसके लिए अलग से कुछ सीटें रिजर्व कर दी जाएं और वोट उनको सब कोई दे देगा, जैसे आजकल चल रहा अपने यहाँ। तो अंबेडकर जी ने कहा हाँ ये भी बात सही है कि दलितों के लिए कुछ सीटें रिजर्व हो जाएंगी और वहाँ हमेशा दलित ही चुनाव लड़ेंगे, बाकी वोट उनको सब लोग करेंगे। तो ये था बीच का रास्ता जो कि गांधी जी ने सुझाया सुझाया था और अंबेडकर जी इस पर सहमत हो गए थे। और यही जो बात थी कि दलित के लिए सीटें रिजर्व होंगी, यही था Poona pact. पूना क्यों? क्योंकि पुणे की यरवदा जेल में हुआ था, इसीलिए इसको Poona pact नाम दे दिया गया। तो किसके बीच में साइन हुआ था? गांधी जी और बी आर अंबेडकर जी के बीच में साइन हुआ था। और इसी Poona pact से आरक्षण की शुरुआत हो जाती है, आरक्षण की शुरुआत हो जाती है, क्योंकि यहाँ गांधी जी ने कह दिया कि एससी के लिए या जो दलित हैं उनके लिए सीटें रिजर्व हो जाएंगी।
तो यहीं से रिजर्व सीटों के लिए रिजर्वेशन शुरू हो गया। हालांकि एकदम एग्जैक्ट नहीं कि आरक्षण यहीं से शुरू हुआ है, लेकिन ये बहुत बड़ा चेंज माना जाता है आरक्षण के लेकर। तो इसमें अंबेडकर जी सहमत हो गए और उन्होंने गांधी जी के साथ मिलकर Poona pact को साइन कर दिया। तो कम्युनल अवार्ड के चलते Poona pact हुआ और Poona pact के चलते एससी को या दलितों को रिजर्वेशन दे दिया कि 18 से 20 परसेंट आपको रिजर्वेशन मिल जाएगा और जो भी आपके लिए सीटें रिजर्व हो जाएंगी उनमें सिर्फ एससी ही या दलित लोग ही इलेक्शन कंटेस्ट कर सकते हैं। तो ये तो था Poona pact. फिर आगे बात करते हैं तृतीय golmej sammelan की। तो तृतीय यानी थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी 17 नवंबर 1932 को। लेकिन चूंकि उस समय हमारे मेन लीडर जो थे वो लगभग जेल में थे यानी प्रिजन में थे, तो इसीलिए मैक्सिमम लोग यहाँ पर पहुँच नहीं पाए, इसीलिए ये भी golmej sammelan बेकार चला गया। लेकिन इसमें भी बी आर अंबेडकर साहब गए थे, तो उससे कोई खास फर्क पड़ा नहीं था, कोई इसका कंक्रीट कंक्लूजन निकला नहीं कि इसमें ऐसा क्या निकले तर्क, यानी कोई इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें निकल के नहीं आई। तो इसका मतलब तीनों जो golmej sammelan थी वो तीनों बेकार रही, यानी बेकार रही, उनका कोई सोल्यूशन निकला नहीं। फिर उसके बाद कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन हो गया 1934 में। देखिए अभी एक पूरी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, अब उसी में से एक कांग्रेस अलग से निकल के आई कांग्रेस सोशलिस्ट। यानी कांग्रेस सोशलिस्ट क्या करेगी, ये लोगों को विचारों को अंग्रेजों के सामने रखेगी, उनकी बात को अंग्रेजों के सामने रखेगी, उसीलिए इस पार्टी का गठन किया गया था। तो कांग्रेस की सोशलिस्ट पार्टी का गठन इसीलिए किया गया था ताकि सबकी आवाज़ को अंग्रेजों के सामने रखा जा सके, सबकी मांगों को उनके सामने बताया जा सके। फिर 1934 के बाद आता है साल 1935 और सबसे ऐतिहासिक साल रहा क्योंकि इस, इस साल आया था government of India act 1935, India government of India act 1935, जिसे भारत सरकार अधिनियम 1935 कहा जाता है। तो अब तक का जो सबसे इम्पोर्टेंट अधिनियम है वह यही है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935, क्योंकि जो हमारा संविधान है उसमें से लगभग आधी चीज़ें इसमें से कॉपी की गई थी। इसके कुछ प्रोविज़न आप जान लीजिए, जैसे इसमें यह कहा गया था कि अब प्रदेशों में या प्रांतों में ऑटोनॉमी आएगी। ऑटोनॉमी का मतलब अब उसमें जो भी प्रांत हैं उसमें ब्रिटिश सरकार कोई हस्तक्षेप नहीं करेगी, यानी प्रांतों का जो भी शासक है या जो भी वहाँ का चुना हुआ व्यक्ति है वो अपने फैसले वहाँ के लिए ले लेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। और दूसरा क्या था कि जो प्रांत थे उसमें डायर्की को ख़त्म कर दिया गया था। डायर्की का मतलब कि द्वैध शासन, एक तो ब्रिटिश का भी शासन रहेगा, एक वहाँ कर जो चुने हुए लोग हैं उनका भी शासन रहेगा, तो इसको भी पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया था। यानी अब राज्यों को यहाँ पर थोड़ा इंडिपेंडेंस मिली थी कि वो खुद से विचार कर सके, जो भी करना है वो अपने लिए कर, कर सकें। यानी जैसा आज के प्रेजेंट टाइम में स्टेट में चल रहा है वैसा ही यहाँ पर बना दिया गया था। इसीलिए 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट को हमारे संविधान में पूरी तरह से कॉपी पेस्ट करके चिपका दिया गया था।
फिर आगे बात करते हैं फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन। इसका गठन हुआ था एक मई उन्नीस सौ उनतालीस, यानी उन्नीस सौ उनतालीस में इसका गठन हुआ था। और किसने किया था? तो सुभाष चंद्र बोस जी ने किया था। क्योंकि देखिए सुभाष चंद्र बोस जी दो बार आईएनसी के प्रेसिडेंट रहे थे। पहला थे 1938 में, जो कि हरिपुर हरिपुरा सेशन था 1938 में। दूसरा था उन्नीस सौ उनतालीस में, जो कि त्रिपुरा था, त्रिपुरी था, सॉरी त्रिपुरी। और त्रिपुरी में ही इन्होंने रिजाइन कर दिया था उन्नीस सौ उनतालीस वाले में, क्योंकि इनके सुभाष चंद्र बोस जी के और गांधी जी के बीच में कुछ मतभेद आ गया था, तो इसीलिए सुभाष चंद्र बोस जी ने अपना प्रेसिडेंशियल जो भी वो था उसको त्याग दिया। और कांग्रेस से हटने के बाद उन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किया। उसके बाद धीरे धीरे इन्होंने आज़ाद हिंद फौज का भी गठन किया था, क्योंकि आज़ाद हिंद फौज या आईएनए किसने गठन किया था? सुभाष चंद्र बोस जी ने। तो ये था फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन उन्नीस सौ उनतालीस। फिर आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है पाकिस्तान की मांग। तो पाकिस्तान की मांग रखी गई 1940 में, और पाकिस्तान की मांग को सबसे ज़्यादा रखा किसने? तो मोहम्मद अली जिन्ना ने रखा कि हमें मुसलमानों के लिए एक अलग से देश चाहिए और उस देश का नाम होगा पाकिस्तान। और पाकिस्तान नाम दिया किसने था? तो पाकिस्तान नाम दिया था इकबाल ने, जिन्होंने लिखा है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। इन्होंने नाम दिया था इकबाल ने पाकिस्तान का। और मोहम्मद अली जिन्ना ने फोर्स किया था कि हमें अलग देश या राष्ट्र चाहिए पाकिस्तान नाम का, जो कि मुस्लिमों के लिए अलग से हो। उसके लिए पाकिस्तान रेजोल्यूशन भी ला गया, जिसे लाहौर रेजोल्यूशन भी बोला जाता है। फिर आगे बात करते हैं अगस्त प्रस्ताव की। तो अगस्त प्रस्ताव आया था अगस्त में 1940 में ही, और इसमें क्या कहा गया था? इसमें यह कहा गया था कि भारतीयों को हम लोग डोमिनियन स्टेटस दे देंगे। डोमिनियन स्टेटस का मतलब समझिए कि राज तो मतलब अंग्रेज ही करेंगे, फाइनल अथॉरिटी जो होगी होगी वो अंग्रेजों की होगी, लेकिन जैसे आपको राज करना है या कुछ भी आपको काम करना है तो वो आप इंडियन खुद कर सकते हैं। इसे बोलते हैं डोमिनियन स्टेटस। यानी जैसे अभी हम लोग पूरी तरह से स्वतंत्र हैं, अभी हमें कुछ भी करने के लिए किसी की परमिशन की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन अगर डोमिनियन स्टेटस होता हमारे ऊपर तो हम लोग जो भी करते वो बाद में हम लोग फाइनल अथॉरिटी अंग्रेजों से पूछते कि भाई ये सही है या गलत। तो यही था अगस्त प्रस्ताव। फिर उसके बाद आता है cripps mission का प्रस्ताव। तो क्रिप्स ने भी यही सेम प्रस्ताव दिया था कि हम आपको, आप लोगों को डोमिनियन स्टेटस देंगे, आप हम लोगों को हमारे जो विश्व युद्ध चल रहा था उसमें मदद करिए। देखिए उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 के बीच में विश्व युद्ध चला था, दूसरा सेकेंड वर्ल्ड वॉर चला था, जिसमें अंग्रेज लोग इंडियंस की मदद चाहते थे ताकि उस युद्ध को जीत सकें। तो उसको, उसके लिए अंग्रेजों ने इंडियन को लुभाने के लिए ऐसे ऐसे प्रस्ताव लाए कि हम आपको तुरंत आज़ाद कर देंगे जैसे हम लोग जीतेंगे, सिर्फ डोमिनियन स्टेटस रखेंगे। लेकिन अब हमारे भारतीय मानने वाले नहीं थे, हम सबको पूरी तरह से आज़ादी चाहिए थी अंग्रेजों से, यानी हमें पूर्ण स्वराज्य चाहिए था। तो इसीलिए ये cripps mission भी फेल हो गया था। और गांधी जी ने इसके बारे में कहा था कि ये पोस्ट डेटेड चेक है, यानी ये ऐसा चेक है जिसकी भविष्य में कोई वैल्यू नहीं होगी, क्योंकि भाई अब क्या पता कि अगर अंग्रेज, अंग्रेज लोग जीत जाएंगे तो ये ज़रूरी तो नहीं कि हमें डोमिनियन स्टेटस दें, क्योंकि ऐसा ये वर्ल्ड वॉर वन में कर चुके थे हमारे साथ। इसलिए इस बार हम लोग एकदम एक्टिव हो गए थे, उनकी किसी भी जाल या झांसे में नहीं आने वाले थे। तो इसीलिए हमने क्रिप्स, cripps mission को एकदम फेल बता दिया।
फिर आगे बात करते हैं भारत छोड़ो प्रस्ताव की, या जिसे ही भारत छोड़ो आंदोलन बोला जाता है। यह प्रस्ताव आया था 8 अगस्त 1942 में। इसमें गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया था। जो करो या मरो का नारा दिया था वो गांधी जी ने भारत छोड़ो प्रस्ताव में ही दिया था। और इसमें यह था कि अंग्रेजों अब आप लोग यहाँ से चले जाओ, हम अपने देश पर खुद ही राज करेंगे। इसीलिए गांधी जी ने कहा था या तो कर जाओ या तो मर जाओ, यानी भारतीयों से कहा था अब करने का समय आ गया या तो मरने का समय आ गया है, अब कुछ भी करके इन्हें बस हमें बाहर खदेड़ना है। यानी या तो हमें इंडिया को आज़ाद कराने के लिए कुछ कर जाना है या तो उसके लिए हमें मर जाना है। अब हम लोग अंग्रेज़ों को यहाँ पर नहीं रहने दे सकते हैं। यही था भारत छोड़ो प्रस्ताव या आंदोलन। फिर एक आता है शिमला सम्मेलन, जो कि हुआ था 1945 में। इसमें अंग्रेज़ों ने हमारे कुछ 25 से 30 लीडर्स को बुलाया था बातें करने के लिए कि हम लोग आपके साथ ये करेंगे, आपके साथ वो करेंगे, लेकिन हमारे किसी भी लीडर ने इनकी कोई बात नहीं मानी, इसलिए शिमला सम्मेलन भी बेकार रहा। फिर नेक्स्ट क्या था, प्रधानमंत्री एटली की घोषणा। एटली ने घोषणा कर दी कि अब हम लोग भारत को छोड़कर चले जाएंगे। उन्नीस सौ छियालीस, पंद्रह मार्च उन्नीस सौ छियालीस में उन्होंने ऐसा कहा था। और उन्होंने माउंटबेटन को भेजा था, क्योंकि माउंटबेटन उस समय के वाइसराय थे, तो उनसे ये कहा कि अब आप लोग इंडिया के लिए एक संविधान बनाएं, क्योंकि संविधान से ही कोई देश चलता है। तो संविधान बनाने के लिए अब एटली ने घोषणा कर दी थी और भारत छोड़ने के लिए भी घोषणा कर दी थी। और उसी के चलते कैबिनेट मिशन का आगमन हुआ हमारे भारत में, जिसमें तीन लोग थे। एक तो लॉर्ड पैथिक थे, दूसरे जो वही क्रिप्स थे, cripps mission वाले, ए वी अलेक्जेंडर। तो तीन लोग इसमें आए थे, तीन लोग आए थे कैबिनेट मिशन लेके। और कैबिनेट मिशन का लक्ष्य ये था कि इंडिया को कॉन्स्टिट्यूशन बनाना है या बनाने के लिए प्रेरित करना है। और कैबिनेट मिशन कब आया था? 1946 में ये भी आया था। फिर बात आती है प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस की। और प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस में ही हिंदू मुस्लिम में जो दंगे हुए थे वो प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस के तौर पर ही हुए थे। यानी जो आप दंगा सुनते हैं, हिंदू मुस्लिम का दंगा होता है, वह इसी कार्यवाही के चलते होता है, क्योंकि जिन्ना ने अब कह दिया था कि हमें अपना देश अलग चाहिए, उसी के चलते ये सब खून खराबा या जो भी दंगा भड़का वो इसी के चलते भड़का। फिर हमारी अंतरिम सरकार की स्थापना हो गई, यानी कुछ इंटरिम लीडर बना दिए गए कि इनको ये पद मिलेगा, उनको ये पद मिलेगा। आपने पॉलिटी में पढ़ा होगा कि इंटरिम गवर्नमेंट में कौन सा पद किसको दिया गया था। तो अंतरिम सरकार के बाद माउंटबेटन ने एक योजना बनाई थी कि हम लोग, माउंटबेटन ने ये बताया था कि इंडिया और पाकिस्तान के लिए एक ही संविधान होना चाहिए, लेकिन पाकिस्तान ने कहा कि हम खुद से अपना संविधान बना लेंगे, इसीलिए इसको दोनों ने नकार दिया। और फाइनली 15 अगस्त 1947 को हमें स्वतंत्रता मिल गई अंग्रेज़ों से, और अंग्रेज़ लोग भारत छोड़कर चले गए। तो इस तरह लगभग 200 साल की गुलामी के बाद हमें आज़ादी मिली और हमने पहली बार 15 अगस्त 1947 को लाल किले पर अपना झंडा फहराया। तो ये थे कुछ प्रमुख स्वतंत्रता आंदोलन और उनसे जुड़ी कुछ संबंधित बातें। तो अगर आपको ये चीज़ समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आप हिस्ट्री के टॉपिक पर नेक्स्ट वीडियो कौन सा चाहते हैं ये हमें कमेंट में बताएं। तो मुझे उम्मीद है आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा और वीडियो से आपको फ़ायदा मिला होगा। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।